यार मुझे वो जो पहले लिंडन के सामने श्रीकांत खेला था भाई, क्या खेले थे वो, उन्होंने सर लिंडन की हवा निकाल दी थी जो जवानी में खेले थे भाई। चाइना ओपन के फिनाले थी वो श्रीकांत चाहिए यार, ये श्रीकांत भाई नहीं सहन हो रहा है, डिसअपॉइंटेड हूँ ये मैच से। शुरुआत करते हैं वैसे भी, चलो ठीक है हार ही गए हैं श्रीकांत हमारे, तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट हाफ से। और भाई एरर्स दोनों जगह से चल रही है, बोल सकते हैं कि थोड़ा बहुत वार्म अप में प्रॉब्लम हो सकती है कुछ भी, तो एरर्स हो रही है, बट स्लो गेम चल रही है, उतनी ज़्यादा अटैकिंग पे नहीं जा रहे हैं। पर फिर शुरू होता है ली ज़ी जिया, जिसके लिए वो अभी जाने जाते हैं कि वो अटैक मोड बहुत ही जल्दी ऑन कर लेते हैं। और जजमेंट्स भाई श्रीकांत के बहुत ही ख़राब जा रहे थे। बहुत सोच रहे हैं कि भाई बाहर जा रही है वो इन गिर रही है, वो जो लिफ्ट कर रहे हैं वो बाहर जा रहे हैं, I don't know वो कंट्रोल कर पा रहे थे नहीं पा रहे थे, ये पता नहीं, दिख नहीं रहा था वो मुझे। इलेवन एट से इंडिया फर्स्ट सेट में ही पीछे जा रहा था, मतलब इतना ज़्यादा बोल नहीं सकते, कवर अप कर सकते हैं श्रीकांत। देन थर्टीन ट्वेल्व तक तो श्रीकांत ने दोनों ने अटैक किया और पॉइंट्स अच्छे खासे दोनों को मिले, दोनों बोल सकते हैं कि अच्छा खासा खेल रहे थे। देन फिर से एक चीज़ वो गलतियाँ शुरू हुई जो थी भाई श्रीकांत गलतियाँ करना, मतलब एरर्स करना शुरू, बाहर मार रहे हैं या फिर उनकी लिफ्ट बाहर जा रही है, या फिर जो कहाँ कहीं से जो ली ज़ी जिया अटैक कर रहे हैं, लिफ्ट कर रहे हैं, वो गलत जजमेंट से दे रहे हैं, वो कंटिन्यू शुरू होती गई। बैक कोर्ट में जो लिफ्ट कर रहे थे श्रीकांत वो बाहर जा रही थी भाई बहुत ही ज़्यादा। और उसमें एक दो उन्होंने वो क्या कहते हैं अपने डी आर एस, अरे भाई डी आर एस नहीं बोलते उसे, कुछ बोलते हैं जो भी आप समझ रहे हो ना, वही अंपायर को बोला कि भाई देखो, और वो अंपायर ने बताया कि भाई बहुत ही ज़्यादा बाहर है, वो जजमेंट बहुत ही ख़राब था, नहीं लेना चाहिए था वो सारा। देन थर्टीन, थर्टीन से पीछे थे और सेवनटीन थे ली ज़ी जिया के। फाइनल पॉइंट के लिए जो रैली हुई थी भाई साहब बहुत ही बढ़िया थी, तब लगा कि भाई श्रीकांत अब बैकअप करने वाले, सेकंड सेट तो उनका ही है। पर ट्वेंटी वन सिक्सटीन से श्रीकांत फर्स्ट सेट हार चुके हैं। देन सेकंड सेट की अगर हम बात करें तो ली ज़ी जिया का जो अपने बोलते हैं ना सुपर सयान मोड पे जाता है कोई पर्सन, ली ज़ी जिया कंटिन्यू अटैक करे जाए, उनको कहीं पे भी दिख रहा है वो अटैक कर रहे हैं, वो पॉइंट ले रहे हैं। एक दो बार मैंने देखा है कि भाई श्रीकांत बैकहैंड स्मैश मारने की ट्राई कर रहे हैं, भाई वो मैंने कभी श्रीकांत को नहीं देखा है, वो क्यों ट्राई कर रहे हैं मुझे समझ नहीं आया। बैकहैंड्स और जजमेंट जो फर्स्ट सेट में हो रहे थे वो ही कंटिन्यू चले जा रहा था। और भाई इस बार तो रॉन्ग जजमेंट्स भी आ रहे थे भाई, वो सोच रहे थे कि भाई आउट जा रही है और भाई वो इन गिर जा रही थी, या फिर इन गिर सोच रहे थे वो आउट जा रही थी। टेंथ पॉइंट के लिए जो रैली हुई थी वो भी बढ़िया थी, बट रैलीज गिनने जाओ तो ये पूरी मैच में बहुत ही कम ऐसी थी जो देखने लायक हो, मज़ा आया वैसी। बाकी मोस्ट ऑफ जो लीजिंग जाते वो फिनिश ही कर रहे थे। इलेवन सेवन से फिर से पीछे, चार पॉइंट इतनी बड़ी कोई बात नहीं है, कवर अप कर सकते हैं हम। बट फिर से जो ही बाकी का सेट था उसमें एरर्स होना कंटिन्यू श्रीकांत के हुए जा रहे थे। हाँ ली ज़ी जिया ने भी एरर किए हैं, पर वो कवर अप कैसे कर रहे थे, चार पाँच पॉइंट वो अटैक करके लिए जा रहे थे, देन वो एक दो एरर्स जा रही थी, वो अलग बात है। टोटल उन्होंने भी एक तो बाहर जा रहे थे वो उठा लिए थे, बट उसके बाद उन्होंने वो पॉइंट्स लिए भी यार। बट श्रीकांत यार डिसअपॉइंटेड ये मैच से।
और बहुत ज़्यादा आप बाहर मार लिए। लास्ट में तो जब ट्वेंटी नाइन चल रहा था ना, जहाँ ट्वेंटी पॉइंट्स थे ली ज़ी जिया के और नाइन पॉइंट्स हमारे श्रीकांत के, तब तो भाई लिटरली वो थके हुए लग रहे थे भाई। पता नहीं क्या चल रहा है श्रीकांत के साथ, मुझे कोई समझ नहीं आ रहा है। यार नाइन पॉइंट्स मतलब फाइनल जो हारे हैं वो ट्वेंटी वन इलेवन से हारे हैं श्रीकांत। ये श्रीकांत की एबिलिटी को भाई डिफाइन नहीं करता ये स्कोर, वो अलग लेवल के प्लेयर है भाई। उन्होंने लिंडन को क्या भगाया था खतरनाक वाला चाइना ओपन में एक बार, वो श्रीकांत वापस आ गए उस दिन इंडिया भाई नेक्स्ट लेवल पे चला जाएगा यार। बहुत ही नहीं मज़ा आई ये मैच देखने में, डिसअपॉइंटेड कम्प्लीटली। देखते हैं कि नेक्स्ट मैचेस में क्या होता है। अभी कंटिन्यू तीनों की तीन हमें जीतनी पड़ेगी, वरना हम सुदीरमान कप से बाहर है, ये लिख के ले लो। और भाई ये सबसे बड़े डिसअपॉइंटमेंट होगी। मिलता है नेक्स्ट मैच में, तब तक के लिए सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो।